Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा और आज आपके सामने लाई हूं Monster Verse Series की तीसरी मूवी। वेल, ये मूवी आनी तो दूसरे नंबर पे चाहिए थी क्योंकि ये मूवी आई थी 2017 में। 2014 में आई मूवी गॉडजिला और उसके बाद आई 2019 में movie the king of monsters, उससे ज्यादा काफी रिलेट कर रही थी। और आज हम जो मूवी लेके आए हैं इसे मैं पोजीशन देना चाहूंगी थर्ड नंबर पे। तो चलिए बिना आपको प्रतीक्षा कराए मूवी की तरफ चलते हैं। Kong skull island 2017 movie की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है एक बहुत ही बड़ा बीच जिसपे एक सोल्जर आके रेतीले मैदान में गिर जाता है। उसी के पीछे पीछे एक दूसरा सोल्जर भी अपने पैराशूट से वहां लैंड करता है। वो दोनों एक दूसरे के जान के दुश्मन बने दिखते हैं जो कि एक दूसरे पे वार करना शुरू कर देते हैं। भागते ही भागते वो मैदानों में पहुंच जाते हैं जो कि बहुत बड़े जंगलों से घिरा होता है। लड़ते लड़ते वो पहुंच जाते हैं एक बहुत ही ऊंचे माउंटेन पे। वो एक दूसरे की जान लेने ही वाले होते हैं कि उसी समय वो देखते हैं हमारे kong को, जो कि एक जाइंट क्रीचर की तरह उनके सामने आता है। वो सोच और समझ नहीं पाते हैं कि ये उन्होंने क्या देख लिया होता है। इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगी कि आखिर उन दोनों का होता क्या है। कहानी शिफ्ट होती है और हम देखते हैं काफी लोग मोनार्क के ऑफिस के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। सभी लोगों के सामने जब इस चीज का खुलासा हो चुका होता है कि अब हमारी पृथ्वी पे भी बड़े-बड़े जाइंट यानी कि टाइटन्स घूम रहे हैं। मोनार्क ऑर्गेनाइजेशन को सिचुएटेड इसीलिए किया गया था ताकि वो उन बड़े जाइंट का पता लगा पाए और उनका खात्मा कर पाए और सभी लोगों की सेफ्टी का जिम्मा मोनार्क पे ही था। लेकिन असल में हुआ इसका उल्टा था। मोनार्क पे सभी लोग इस समय प्रोटेस्ट कर रहे थे और सभी एक तरीके से चाहते थे कि मोनार्क बंद करा दिया जाए। उसी समय हम देखते हैं मोनार्क में काम कर रहे बिल, जो कि वहाँ पे किसी से मिलना चाहते हैं। बिल के मिलने का कारण ये होता है कि अब वो एक नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहता है, लेकिन उसके लिए उसे यूएस गवर्नमेंट से परमिशन तो चाहिए ही थी, साथ में इस चीज का अप्रूवल भी चाहिए था कि मोनार्क इफ अगर इस पे काम करे तो ये बिल्कुल एक लीगल काम हो। वेल, यूएस गवर्नमेंट इस चीज के लिए बिल्कुल मना कर देती है। तब बिल उन्हें समझाते हैं कि ये किसी भी तरीके से एक वेस्ट ऑफ टाइम नहीं होने वाला है। अगर उस आइलैंड पे हम लोग जाएंगे तो वहाँ पे होने वाली research हम ही लोगों को फायदा देगी। आने वाले तीन दिन के अंदर वहाँ पे रशियन पनडुब्बी पहुंच जाने वाली है। इस आइसलैंड के बारे में अभी तक किसी को भी किसी तरीके की कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि ना तो ये मैप में आता है और ना ही किसी दूसरे रडार ने उसे अभी तक कैच किया है। अगर आप चाहें तो ये यूएस को पहला कदम मिल जाएगा उस आइसलैंड पे जाने का और साथ ही साथ बड़े से research करने का। आखिरकार वो यूएस गवर्नमेंट के उस आदमी को मना ही लेते हैं। इसके साथ ही बिल उसे आर्मी के लिए भी मना लेता है कि उसे आर्मी की एक टुकड़ी लगेगी उस बड़े से आइसलैंड पे जाने के लिए। उसके बाद हम देखते हैं आर्मी के कुछ सोल्जर्स जो कि ऑलमोस्ट अपनी छुट्टियों पे जाने ही वाले होते हैं, तभी उनके पास में एक न्यू प्रोजेक्ट आ जाता है और वो न्यू प्रोजेक्ट उसी आइसलैंड का होता है जहाँ पे बिल उन्हें लेके जाना चाहते हैं। इन सब का कमांड कर रहे होते हैं पैकर्ड। अब बिल को अपने साथ में ले जाने के लिए उस आइसलैंड पे चाहिए अलग-अलग तरीके के स्पेशलिस्ट, इसीलिए वो शुरू हो जाता है उनकी खोज में। सबसे पहले वो ढूंढता है एक खोजी को जो कि होता है रास्ता बताने में माहिर। एक तरीके से ये जो पर्सन अभी ढूंढा जा रहा है इसका पास्ट यूएस गवर्नमेंट की नेवी से ही जुड़ा होता है, यानी कि ये भी एक तरीके से आर्मी का हिस्सा ही होता है। वेल, अब तो वो काम ये छोड़ चुका होता है और काफी एक्सपीरियंस के बाद वो एक बहुत ही बेस्ट खोजी करता बन जाता है, यानी कि रास्ते दिखाने वाला। बिल उसे ढूंढ लेता है और साथ ही साथ एक बहुत ही अच्छा ऑफर देता है अपने साथ चलने के लिए। जेम्स उसे कहीं ना कहीं पागल समझता है और कहता है कि अगर हम वापस आ गए तो मैं तुमसे इसका पांच गुना दाम ज्यादा लूंगा। उस मिशन पे जाने के लिए वहाँ पे एक फोटोग्राफर की भी जरूरत होती है। तब वहाँ हम मिलते हैं मेसन से। पैकर्ड जो कि होते हैं कमांड लीडर, वो वहाँ एक लड़की को एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। अब सारी फौज एक जगह इकट्ठा हो चुकी होती है। यहाँ पे हम देखते हैं कि एक फौज होती है नेवी की, दूसरी टुकड़ी होती है आर्मी की, यानी कि उसमें होते हैं सेफ्टी के लिए कुछ सोल्जर्स। उन सबको बताया जाता है कि आप लोगों के सामने ऐसा आइसलैंड होगा जिसके बारे में आज से पहले ना तो कभी किसी ने सुना है ना ही कभी किसी ने देखा है। हम लोग उस जमीन के नीचे देखना चाहते हैं कि आखिर उस जमीन के नीचे क्या हो सकता है, इसलिए हम उसके ऊपर सबसे पहले साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट डालेंगे और वो जब वहाँ फटेंगे और वहाँ हम होने वाली हलचल को रिएक्टर पे देख पाएंगे। इसके साथ ही वहाँ पर मिलने वाली हर बायोलॉजिकल चीज पे हम लोगों को ध्यान रखना है ताकि ये आने वाले समय में हमारे लिए बहुत ही अच्छा सौदा हो। साथ ही साथ उन्हें ये भी बताया जाता है कि ये इस तरीके का आइसलैंड है जहाँ पे जाने के बाद में हम सभी लोगों का संपर्क बाकी सभी लोगों से छूट जाएगा, यानी कि हम किसी भी तरीके से बाकी नेवी से कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। वहाँ से निकलने के लिए हमारे पास सिर्फ एक रास्ता होगा। आने वाले तीन दिन बाद में नॉर्थ कोर्ट पे हमारे लिए मदद भेजी जाएगी। जो भी जिंदा बच जाएगा वो वहाँ तक पहुँच के वापस अपने घर जा सकता है। सभी एक दूसरे की तरफ देखते हैं और एक बार के लिए सोचते हैं ऐसी चीज क्यों कही गई है। वहाँ पे सभी के क्वेश्चंस भी होते हैं कि आखिर हम वहाँ ढूंढने के लिए क्या जा रहे हैं, क्या वहाँ किसी चीज की research होने वाली है या वहाँ कोई चीज मिलने वाली है। सभी अपना अपना सामान पैक करते हैं और बड़ी सी शिप के अंदर सवार हो जाते हैं। उस 1973 में चलने वाले शिप पे बाकी सभी सोल्जर्स होते हैं। सभी अपने अपनी मस्ती में मग्न होते हैं। सभी उस खूबसूरत समुद्र का नजारा ले रहे होते हैं और काफी खुश होते हैं। इन सारे सीनों को मेसन अपने कैमरे में कैद कर रही होती है। कुछ ही समय बाद में बिल और पैकर्ड को बुलाया जाता है और कहा जाता है कि हम आगे की जर्नी अब और तय नहीं कर सकते हैं, हमें यहाँ से पीछे जाना पड़ेगा। उनसे कारण पूछने के बाद बताया जाता है कि आगे बहुत ही बड़ा तूफान है और हम इसके आगे नहीं जा सकते हैं। अगर हम इसके आगे जाएंगे तो शायद ही हम बच पाएंगे और ये research हम आगे भी जारी कर सकते हैं। तब बिल उसे कहता है कि मैं ये मौका अब आगे नहीं छोड़ सकता, मैंने ये मौका बहुत ही मुश्किल से पाया है और मैं यहाँ से जाके ही रहूंगा। साथ ही साथ वो पैकर्ड को एक ये बात भी बोलता है कि मैंने सुना है कि तुम्हारे सारे जवान किसी भी तूफान से लड़ सकते हैं, तो क्या तुम चलना चाहोगे? ये एक तरीके से ईगो वाली बात हो जाती है। पैकर्ड चाह के भी मना नहीं कर पाता है। काफी सारे चॉपर्स तैयार होना शुरू हो जाते हैं और लोग धीरे धीरे करके उन चॉपर्स में बैठना शुरू कर देते हैं। कुछ ही समय में ये चॉपर्स उसी तूफान के सामने आ खड़े होते हैं और उसके अंदर एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद में चॉपर्स को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। वहाँ पे बहुत ही तेज हवाएं चल रही होती है, तूफान होता है, बिजलियां कड़क रही होती है, लेकिन फिर भी वो चॉपर्स के पायलट कहीं से भी पीछे नहीं हटते हैं और वो उस तूफान को पार कर ही देते हैं। वो देखते हैं एक बहुत ही सुंदर और ब्यूटीफुल आइलैंड जो आज से पहले इन लोगों ने कभी नहीं देखा था, क्योंकि इसका नामो निशान ही नहीं था नक्शे में। अब यहाँ पे आर्मी अपना काम शुरू कर देती है। वो अपने साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट यानी कि कहने को बॉम्ब नीचे गिरा ही देती है। सारे बॉम्ब चले जाते हैं उन घने जंगलों के बीच में। घने जंगलों में काफी जानवर होते हैं जो उन बॉम्ब को देख के इधर उधर भागने लगते हैं। देखते ही देखते वो बॉम्ब ब्लास्ट हो जाते हैं। अभी मुश्किल से एक या दो चॉपर ही जमीन पे लैंड किए होते हैं और इसी के साथ में वो रिएक्टर्स भी देखना शुरू कर देते हैं, यानी कि जमीन खोखली है, धरती के अंदर काफी जगह बाकी है। kong वहाँ हो रहे बड़े बड़े धमाकों से बहुत ही बुरी तरीके से इरिटेट हो जाता है और वो उन सारे के सारे चॉपर्स को एक के बाद एक तोड़ने लगता है, गिराने लगता है और फेंक देता है उठा उठा के, मानो कि जैसे बहुत छोटे छोटे खिलौने एक बच्चे के हाथ लग गए हों। एक एक करके सारे सोल्जर्स और उनमें बैठे लोग मरते जा रहे होते हैं। उन सभी ने अपने जीवन में कभी ऐसा नजारा नहीं देखा होता है। या तो ये गोरिल्ला है, बंदर है, वो नहीं समझ पाते हैं और इतना बड़ा जाइंट क्रीचर उनके सामने खड़ा होता है और वो सारी तबाही अपने आंखों से देख रहे हैं। पैकर्ड ये सारा सीन अपने आंखों में इस तरीके से कैद करता है और इस तरीके का गुस्सा अपने आंखों में लिए होता है कि वो किसी भी तरीके से उस kong को खत्म करना चाहता है, क्योंकि बाकी जवानों को उस kong ने मार दिया होता है। अब सभी बचे हुए लोग एक दूसरे से कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। kong वहाँ पे बड़ा सा रॉर दे के निकल जाता है। एक दूसरे से कांटेक्ट करने के बाद में कुछ सोल्जर एक दूसरे को मिल जाते हैं और वो सभी डिसाइड करते हैं कि हम लोग नॉर्थ की तरफ चलते हैं। रास्ते में बाकी साथियों को भी ढूंढते हैं। इस बड़े से भयानक हादसे को देख के पैकर्ड तान लेता है अपनी गन बिल के सर पे कि अब आप सच सच बताइए कि आखिर आप हमें यहाँ क्यों लेके आए हैं, क्या आपको इसके बारे में पहले से ही मालूम था? क्योंकि पैकर्ड को मालूम होता है कि बिल मोनार्क में काम करता है, मोनार्क का काम ही बड़े बड़े जाइंट्स को ढूंढने का होता है। तब बिल उसे सारी सच्चाई बताता है कि आज से तीस साल पहले मैं इसी घटना से गुजर चुका हूँ। तुमने तो सुना ही होगा, एक हजार लोगों से भरा शिप एकदम से गायब हो चुका था। उन एक हजार लोगों में से सिर्फ और सिर्फ बचा था मैं। मेरी बात किसी ने भी नहीं मानी थी। मेरी आंखों के सामने वो सभी लोग उस बड़े से दानव ने कुचल दिए थे। मेरे बहुत समझाने के बाद में भी किसी ने मेरे पे विश्वास नहीं किया था। क्यों? क्योंकि मेरे पास किसी भी तरीके का कोई सबूत नहीं था। मैं यही सबूत लेने के लिए आया हूँ और तुम सब लोगों को बचाने के लिए आया हूँ। अगर ये इस तरीके के बड़े बड़े जीव हमारे शहरों में आ गए तो मैं क्या, हम सभी खत्म हो जाएंगे। बस इसी चीज को साबित करने के लिए मैं यहाँ तुम लोगों को लेके आया हूँ। पैकर्ड ये सारी बात समझ जाता है कि आखिर बिल कहीं से भी गलत नहीं है। इफ अगर वो सबको बताना चाहता है कि ऐसे बड़े जाइंट भी एग्जिस्ट करते हैं तो हमें उनका खात्मा करना ही पड़ेगा, नहीं तो हम सभी खत्म हो जाएंगे। इधर जेम्स और मेसन सभी लोग आगे बढ़ते हैं और वो वहाँ देखते हैं तालाब के किनारे एक बहुत ही बड़ा बुल उनकी तरफ आ रहा होता है। उस समय सभी के सभी लोग उस पे गन तान लेते हैं, लेकिन जेम्स उन सभी को मना कर देता है। वो देखता है कि वो बुल काफी काम है, जरा सा भी अग्रेसिव नहीं है। इफ अगर हम उस पर शूटिंग कर देंगे तो शायद वो अग्रेसिव हो जाएगा और हम ही सबको मार देगा। और हूबहू वैसा ही हुआ, वो बड़ा सा बुल उन्हें कुछ भी नहीं करता है, बहुत ही शांति से अपने रास्ते वापस चला जाता है। अब पैकर्ड अपने सोल्जर्स को लिए आगे बढ़ता है और अपने बाकी बचे साथियों को ढूंढने की कोशिश करता है। तब वो पहुंचता है एक बैम्बू से भरे फॉरेस्ट में, जहां हर तरफ बैम्बू ही बैम्बू होते हैं। तभी वो लोग पीछे मुड़ते हैं और देखते हैं कि उसके एक साथी के मुंह के अंदर एक बहुत सा बड़ा पैर आके लग चुका होता है। जैसे ही वो लोग ऊपर देखते हैं तो वो पाते हैं एक बहुत ही बड़ी मकड़ी उनके ऊपर होती है और वो उन सभी पे हमला कर चुकी होती है। इसमें से वो एक सोल्जर को अपनी जीप से पकड़ लेती है और ऊपर खींचने की कोशिश करती है। अब वो सोल्जर अपनी चाकू से उसे काटने की कोशिश करता है और कैसे तैसे वो बच के नीचे गिर ही जाता है। सभी सोल्जर्स उसके ऊपर बहुत बड़ा हमला कर देते हैं और आखिरकार वो मकड़ी को मार गिराते हैं। अब उन्हें समझ में आता है कि यहाँ पे एक जानवर नहीं है बल्कि यहाँ पे बहुत सारे जानवर है और वो भी बहुत बड़े बड़े जानवर। अब हमें दिखाया जाता है जेम्स वाला ग्रुप। अब वो आगे बढ़ ही रहा होता है, तभी वो एक तरीके से रास्ता देखता है, यानी कि किसी तरीके के घर टाइप का। जब वो वहाँ जाता है तो उसे वहाँ देखते हैं आदिवासी, जो कि उसी जंगल में रह रहे होते हैं। वो सभी आदिवासी एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं और जेम्स के ग्रुप पे अटैक करने ही वाले होते हैं कि वहाँ पे एंट्री होती है मार्लो की। मार्लो होता है एक पायलट जो कि 28 साल से इसी फॉरेस्ट में रह रहा होता है। क्या आप सभी को वो सीन याद है जब मैंने शुरुआत में बताया था कि दो पायलट आके गिरते हैं एक आइलैंड पे और बहुत ही बुरी तरीके से लड़ने लगते हैं? ये मार्लो उसी में से एक होता है। अब पिछले 28 साल से यही मार्लो का घर था। तब मार्लो उन सभी लोगों को देख के काफी खुश होता है क्योंकि मार्लो ने इतने सालों में कभी भी कोई इंसान नहीं देखा होता है। वो सिर्फ और सिर्फ जानवरों से घिरा हुआ होता है, साथ ही साथ वो इन्हीं आदि मानवों के बीच में रह रहा होता है। अब हम देखते हैं कि उस सोल्जर के ग्रुप में से एक सोल्जर जो कि अकेला रह जाता है वो पानी के पास जाता है और पानी के पास जैसे ही जाता है उसे वहां दिखता है kong. kong को देखते ही वो बहुत ही डर जाता है और एक चट्टान के पीछे छुप जाता है। वो वहां देखता है कि kong काफी घायल हो रखा होता है, उसके हाथ में बहुत ही बड़े बड़े वुंड्स हो चुके होते हैं। साथ ही साथ वो देखता है कि उस पानी में से एक बहुत ही बड़ा octopus उस kong पे हमला कर देता है। होंग उसे एक ही झटके में मार देता है और अलग अलग करके तोड़ देता है और उसे अब अपना खाना बना चुका होता है। वो सोल्जर ये सीन देख के काफी घबरा जाता है। इधर मार्लो जेम्स और मेसन को लेके बाकी सभी लोगों के साथ उसी कबीले में पहुंचता है जहां वो रह रहा होता है। वो किसी भी तरीके का कन्वर्सेशन नहीं करते हैं बल्कि अपने आई कांटेक्ट से उन्हें समझाता है कि मैं मेरे साथ में साथियों को लेके आया हूँ और वहाँ कबीले के लोग उन्हें रहने की परमिशन दे देते हैं। मार्लो उन्हें एक बहुत ही बड़े से शिप में लेके आता है और उन्हें बताता है कि उसके आने से पहले यानी कि वर्ल्ड वॉर टू में जब वो आया था उसके 10 साल पहले से ये शिप यही है। इसी शिप में ये सारे कबीले वाले लोग रहते हैं। इसी के साथ ही वो सारा ग्रुप पत्थरों पे बनी हुई कलाकारी देखते हैं कि कैसे उन पत्थरों पे ये बना हुआ है कि ये सारे के सारे क्रीचर्स आज से नहीं एशियन टाइम से थे और इस पूरी धरती पे सिर्फ और सिर्फ वो ही राज किया करते थे।
साथ ही साथ उनकी लड़ाई और दुश्मनी भी देख पाते हैं वो उन डायग्राम्स के जरिए। तब मार्लो उन्हें बताता है कि यहाँ सिर्फ और सिर्फ kong ही है जो कि असलियत का किंग है, वो हम सब लोगों की सेफ्टी करता है, हम सब लोग उसी के कारण आज जिंदा है। अगर kong नहीं होता तो यहाँ पे रहने वाले और घातक जीव हमें अब तक मार चुके होते। मार्लो वहाँ पे रह रहे सबसे भयानक जीव के बारे में भी बताता है कि कैसे उस जीव ने kong की सारी फैमिली को खत्म कर दिया था, यानी कि kong उस पूरी फैमिली का आखिरी क्रीचर ही बचा होता है। kong के रहने से वो क्रीचर जमीन के अंदर ही रह रहे हैं और इफ अगर kong नहीं होगा तो वो क्रीचर सारे के सारे जमीन से बाहर आ जाएंगे। ये दिखने में कुछ छिपकली जैसे दिखते हैं जो कि डायनासोर और रेप्टाइल्स का मिक्सचर है। साथ ही साथ दूसरी तरफ जेम्स मार्लो को बताता है कि तीन दिन के अंदर नॉर्थ कोर पे हमारे लिए शिप आने वाली है और वो हमें यहाँ से ले जाएगी, तुम भी हमारे साथ चलो और हम सब लोग यहाँ से जिंदा निकल जाएंगे। तब मार्लो उनके ऊपर हंसता है और कहता है कि हम नॉर्थ कोर पे पैदल तो बिल्कुल भी नहीं जा सकते, वो काफी दूर है। तब वो बताता है कि मैंने 28 साल में यहाँ पे रह के एक बोट बनाई थी जो कि मेरे ही चॉपर के टुकड़ों से बनी है। अब मार्लो का टाइम आता है उन सभी कबीले वालों को गुड बाय कहने का, जो कि एक काफी इमोशनल होता है। मेसन ये सारी चीजें अपने कैमरे में कैद कर रही होती है। जब सभी लोग उस बोट को ठीक कर रहे होते हैं तो मेसन वहाँ पे नेचर को क्लिक करने के लिए जाती है और वो देखती है कि वहाँ पे एक बुल है जिसके ऊपर उन्हीं का ही चॉपर आके गिर चुका होता है। वो बुल उस चॉपर के नीचे दबा होता है, लेकिन मेसन बिना उस इतने बड़े जाइंट से डरे उसे हटाने की कोशिश और साथ ही साथ उसे बचाने की कोशिश करती है। और वहाँ हम देखते हैं kong की एंट्री। kong अपने हाथ से उस चॉपर को उठा फेंकता है, साथ ही साथ वो देखता है अपने सामने खड़ी मेसन को। मेसन घबरा जाती है कि शायद अब ये उसका आखिरी टाइम है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। kong उसके सामने खड़ा होता है और मेसन को देखता है कि वो बिल्कुल भी एग्रेसिव नहीं है। ये चीज देख के kong वापस लौट जाता है। जेम्स और बाकी ग्रुप उस बोट में सवार होता है और वो जाने के लिए तैयार हो चुके होते हैं। इधर हम देखते हैं ग्रुप से बिछड़ा सोल्जर एक पेड़ पे बैठा होता है। हालांकि वो एक पेड़ नहीं होता है बल्कि वो भी एक तरीके से एक क्रीचर होता है और वो डर के मारे खड़ा हो जाता है और उसके ऊपर फायरिंग करना शुरू कर देता है। वो देखता है कि वो क्रीचर ऑटोमेटिकली पीछे हट जाता है और जैसे ही वो पीछे मुड़ता है उसे वही बड़ी सी छिपकली आके खत्म कर देती है। अब बोट पे सवार सभी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं। तब मार्लो उन्हें अपने पुराने समय के बारे में बताता है कि उसकी भी एक फैमिली हुआ करती थी। पायलट बनने से पहले ही उसकी शादी हो चुकी होती है, उसकी एक वाइफ और उसका एक बेटा भी होता है। वो अपने बेटे की शक्ल देखने से पहले ही इस आइलैंड पे फंस चुका होता है। उसकी आखिरी ख्वाहिश यही होती है कि वो अपने बेटे को देख पाए। अगली सुबह हम देखते हैं कि बोट पे रखा फोन चलने लगता है और वहाँ पे बैठा एक सोल्जर कांटेक्ट करने की कोशिश करता है और बाय चांस पैकेट की टीम भी उसी टाइम कांटेक्ट कर ही लेती है और उन्हें एक दूसरे की लोकेशंस के बारे में पता चलता है। साथ ही साथ पता चलता है कि हाँ, ये दूसरा ग्रुप भी अभी तक जिंदा है। इसी बीच हम देखते हैं किनारे पे बैठा उनकी टीम का एक मेंबर को उड़ने वाला एक जीव उठा ले जाता है। जैसे ही बाकी टीम उसके ऊपर हमला करने वाली होती है और हम देखते हैं कि कैसे एक एक करके सभी उसके हाथ पैर निकाल चुके होते हैं।
जेसन का ग्रुप अपनी बोट एक किनारे पे लगाता है। जैसे ही वो वहाँ पे रुकते हैं, पैकर्ड के सारे सोल्जर्स और पैकर्ड भी उन सब लोगों से आके मिलते हैं। सभी एक दूसरे को देख के काफी खुश होते हैं कि हाँ चलो हम लोग अब जिंदा तो हैं, इतने लोग बचे हैं, इतने लोग नॉर्थ ईस्ट की तरफ चलते हैं और शायद हमें वहाँ से मदद मिले और हम सब लोग वहाँ से निकल पाए। तब पैकर्ड उन्हें मना कर देता है कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ नहीं चलूंगा, मेरा अभी भी सेना का एक जवान बाकी है और मैं उसे लिए बिना बिल्कुल नहीं जाऊंगा। तब वो बताता है कि उसका जवान है अभी वेस्ट में। मार्लो उसे बिल्कुल मना करता है कि हम वहाँ नहीं जाएंगे, वो जो छिपकलियां अंदर बैठी हैं वेस्ट उन छिपकलियों का घर है और हम वहाँ बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। पैकर्ड कहता है कि जब हमने हर एक चीज से सामना कर ही लिया है तो फिर अब ये क्या चीज है, हम वहाँ जरूर जाएंगे। सभी टीम आगे बढ़ जाती है और देखते ही देखते वो पहुंच जाते हैं वेस्ट में। उनके सामने होता है एक बहुत ही बड़ा खुला मैदान जिसमें रखे होते हैं बड़े बड़े जायंट्स के स्कल, साथ ही में इंसानों के स्कल, यानी कि उन छिपकलियों ने जिन जिन को भी खाया होता है वो वहीं आके उनके स्कल रखे होते हैं। वहां पे वो kong की फैमिली के स्कल भी देखते हैं जो कि इतने बड़े होते हैं कि उन्होंने कभी इमेजिन भी नहीं किए होते हैं कि, कि इस तरीके के स्कल उन्हें अपनी लाइफ में देखने को क्या कभी मिलते। अब वो स्कल जमीन में जाने के बाद में फ्यूल में तब्दील हो जाते हैं और वहाँ पे हर एक जगह फ्यूल से सनी होती है। देखते ही देखते वहाँ एक छिपकली भी पहुंच जाती है और उगलने लगती है स्कल को। उसी स्कल के साथ में उन जवानों का एक पैंडल भी देखने को मिलता है। इससे जेम्स को पता चलता है कि आखिरी सोल्जर भी खत्म हो चुका है जिसकी तलाश में हम यहाँ पे आए हैं। अब वो छिपकली वहाँ पे नहीं दिखाई देती है। इसी मौके को देखते हुए सभी उठ खड़े होते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो छिपकली वहीं रहती है और एकदम से सभी पे हमला बोल देती है। एक एक करके वो सबको मार गिराती है। सोल्जर्स के पास में जितने भी हथियार होते हैं उनसे उसे वो मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन सारी कोशिशें नाकाम साबित होती है। तभी वहाँ रखे जहरीले गैस के इंस्ट्रूमेंट टूट जाते हैं और उनसे निकलने लग जाती है काफी जहरीली गैस जो कि चारों तरफ फैल जाती है। और वहाँ पे हो रही सोल्जर्स और छिपकली के बीच की लड़ाई को आखिर उस छिपकली में आग लगा के वो लोग खत्म करते हैं। उस छिपकली पे बहुत बुरी तरीके से आग डाली जाती है। उनके पास एक इंस्ट्रूमेंट रखा होता है इसका, और वो छिपकली गिर के खत्म हो जाती है। हमें लगता है कि वो छिपकली गिर के खत्म हो चुकी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। वो भागती हुई आती है जेम्स के ऊपर और उसी समय मेसन अपने पास पड़े लाइटर उस मिट्टी पे डाल देती है और वो मिट्टी होती है फ्यूल से भरी। वो छिपकली एक बहुत ही बड़े धमाके में उड़ जाती है। अब बाकी बचे जितने लोगों के पास अपनी जान बची थी सभी एक जगह इकट्ठा होते हैं और कहते हैं कि अब हमें यहाँ से बिल्कुल ही चलना चाहिए। तब भी पैकर्ड नहीं मानता और वो कहता है कि नहीं, मैं अपनी जवान को लेके ही जाऊंगा। तब जेम्स उसे बताता है कि आप गलत हैं, अब वो हमारे बीच में नहीं रहा है, वो भी खत्म हो चुका है। पैकर्ड को सोल्जर के पास में जाना भी नहीं था, पैकर्ड को उड़ाना था kong को, और वो जो सोल्जर था उसी के आसपास थे वो सारे हथियार जो वो अपने साथ लेकर आए थे, वो हथियार इतने काफी थे कि उस kong को उड़ा सके। जेम्स, मार्लो, मैसन सभी पैकर्ड को समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम गलत हो, kong ही है जिसके कारण हम सब बचे हुए हैं, नहीं तो अब तक हम सब खत्म हो चुके होते उस छिपकली के कारण। तब जेम्स समझ जाता है कि पैकर्ड इस बात को नहीं मानेगा और वो kong को उड़ाने के लिए उन हथियारों को लेने के लिए जाएगा ही जाएगा। तब जेम्स कहता है कि हम बाकी बचे लोग बोट की तरफ जाते हैं और आप लोगों का वेट करेंगे, आप लोग जितना जल्द हो सके उस बोट की तरफ आ जाइएगा। और फिर से सभी लोग दो टुकड़ी में हो जाते हैं। सोल्जर्स को ना चाहते हुए भी पैकर्ड के साथ जाना पड़ता है और जेम्स बाकी बचे लोगों को अपने साथ ले जाता है। जेम्स, मार्लो, मैसन और साथ ही साथ कुछ लोग पहुंच जाते हैं घने जंगल के बीच में और अब वो कहते हैं कि यहाँ से जाने का रास्ता क्या हो सकता है, हमें नदी ढूंढनी पड़ेगी। तब जेम्स नदी ढूंढने के लिए मेसन के साथ में ऊपरी चोटी की तरफ जाने की कोशिश करता है और वहाँ हो रहे फॉग के अंदर उन्हें पता चलता है कि उनके सामने खड़ा है kong. वो किसी भी तरीके का ऐसा मूवमेंट नहीं करते हैं कि जिससे kong उन्हें देख के हमला कर दे। वो बिल्कुल कामली वहाँ खड़े रहते हैं। kong भी उन्हें देखता है। मेसन आगे बढ़ती है kong की तरफ और उसे अपने हाथ से टच करती है। ये सारी चीजें kong भी देख रहा होता है। kong उन्हें कुछ भी नहीं करता है, इवन टच भी नहीं करता है। इससे हमें पता चलता है कि kong इंसानों को नहीं मारना चाहता है। अब अगर कुछ लोग आके उसी के फॉरेस्ट में बम ब्लास्ट करेंगे तो उसे गुस्सा आना तो जाहिर ही था, इसीलिए वो इतना अग्रेसिव हुआ था। वहीं दूसरी तरफ पैकर्ड पहुंच जाता है उन हथियारों के पास में और प्लान बनाता है कि कैसे भी करके मैं इस kong को खत्म करके ही रहूंगा। उसका ईगो इस समय बीच में आ जाता है। उसे ये नहीं मालूम होता है कि kong की वहाँ गलती नहीं थी। वो बस चाहता है कि जितने लोग उसके मरे हैं उसका बदला वो kong से लेके ही रहेगा। और वो लगा देता है पानी में आग और साथ ही साथ करता है कुछ ब्लास्ट। इन सबको देख के kong फिर से बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव हो जाता है और वो उसी तरफ बढ़ने लगता है। kong जलने के बाद में काफी वीक हो जाता है और एकदम से जमीन पे आके गिर पड़ता है। अब पैकर्ड उसे उड़ाने ही वाला होता है कि उसी समय पहुंच जाते हैं जेम्स, मेसन, मार्लो और बाकी सभी लोग और वो कहता है कि हम तुम्हें इसे नहीं मारने देंगे, इसे मारना हम लोगों की सबसे बड़ी भूल होगी। अगर ये मर जाएगा तो जमीन में रह रहे बुरे जीव सभी के सभी ऊपर आ जाएंगे और एक बार अगर वो ऊपर आ गए तो हम सब लोग खत्म। पैकर्ड नहीं मानता है और वो अभी भी अपने हाथ में डिस्ट्रॉयर लेके रखता है। वो उस बटन को दबाने ही वाला होता है कि वहां पे हुए ब्लास्ट से अब जमीन में सो रही वो सबसे बड़ी जाइंट छिपकली उठ चुकी होती है और मार्लो उन्हें बताता है कि यही है जो अब तक सो रहा था जमीन के नीचे। और यहाँ हम देखते हैं इस कहानी की सबसे बड़ी फाइट, यानी कि उस बड़ी से लिजार्ड के बीच में और हमारे kong के बीच में। ये लड़ाई इतनी घातक होती है कि वो चलती है सुबह तक। लड़ते लड़ते पहुंच जाते हैं वो एक बड़े से मैदान में, जहां पे वो दोनों एक दूसरे को खत्म करने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं।
अब इस समय मेसन जाती है ऊपरी छोर पे अपनी बोट वाले दोस्तों को अपनी ओर ध्यान खींचने के लिए कि अब वो बोट लेके उनकी तरफ आ जाएं, क्योंकि अब वो भी होते हैं नदी के ही किनारे पे। इधर वो लिजार्ड kong पे पड़ने लगती है भारी और हम देखते हैं कि कैसे वहां पे पहुंच जाती है वो बोट और बोट में होती है एक बड़ी सी गन मशीन। उसी लड़ाई के बीच में kong गिर पड़ता है एक जहाज के ऊपर, जिसमें लगी लोहे की जंजीरों से वो पूरी तरीके से जकड़ जाता है और उठ नहीं पाता है। उसका ध्यान भटकाने के लिए मेसन उस छिपकली के ऊपर चलाती है रेड शॉट, जिसके कारण उस छिपकली का ध्यान भटक जाता है। kong खड़ा हो जाता है एक बड़े से लोहे के फैन की जंजीर के साथ में। उन दोनों के हुए जोरदार लड़ाई के कारण मेसन गिर जाती है पानी में। वहीं पीछे से वो छिपकली फिर से उसके ऊपर वार कर देती है और kong को अपने हाथ में चबा लेती है। kong अपने हाथ को गोल गोल घुमाता है उसकी जीभ पे और सीधा खींच लेता है बाहर और इसी तरीके से उस बड़ी छिपकली का हो जाता है खात्मा। अब kong मेसन को बहुत ही सेफली नदी के किनारे छोड़ देता है। वहाँ पे जेसन उसे उठाने के लिए आ ही जाता है। kong उन बाकी बचे लोगों को बिल्कुल भी कोई हार्म नहीं करता है। सभी अपनी बोट में सवार होते हैं और वहाँ से जाने की तैयारी करते हैं। साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि अगर ये खबर बाहर आई तो सभी लोग यहाँ पे आ जाएंगे और वो kong को यहाँ से ले जाएंगे। जितनी ये जगह शांत है उतनी ही ये जगह अब डिजास्टर में बदल जाएगी, यानी कि ये जगह अब उतनी शांत नहीं रहेगी। सभी लोग यहाँ पे research करने पहुंच जाएंगे। तब सब लोग वहाँ पे डिसाइड करते हैं कि हम तो नहीं बताने वाले और आपस में यही सोचते हैं कि कोई और भी नहीं बताएगा। kong एक बड़े से रॉर के साथ में उन लोगों को गुड बाय करता है। आगे हम देखते हैं कि मार्लो, जो कि अब 28 साल बाद में अपने घर पहुंचता है, उसे किसी तरीके की एक्सपेक्टेशन नहीं होती है क्योंकि आखिर कोई कितना उसका वेट कर सकता था। लेकिन वो जैसे ही अपने घर पहुंचता है उसकी वाइफ उसे देख के एक ही बार में पहचान जाती है। वो अपने यंग बेटे से भी मिलता है और काफी खुश होता है। कहानी के अंत में हम देखते हैं कि मेसन और जेम्स को अब एक कमरे में बिठा रखा होता है और उनसे करी जा रही होती है इन्वेस्टिगेशन, यानी कि जो बाकी के लोग थे उन्होंने अपना मुंह खोल दिया होता है। अब वो मोनार्क के मेंबर बन चुके होते हैं जो कि इन बड़े जायंट्स के ऊपर research कर रही होती है और अब वो चाहते हैं कि मेसन और जेम्स इसके बारे में हर एक चीज का बयान कर दे। इसी के साथ वो बताते हैं कि कैसे इसी तरीके के अलग-अलग और भी बहुत सारे जीव है, यानी कि वो इस टाइम पे godzilla और मोथरा और साथ ही साथ में गिडोरा का भी जिक्र करते हैं। इसी के साथ ये कहानी खत्म होती है। इससे पहले वाली मूवी के लिंक मैं ऑलरेडी अपने डिस्क्रिप्शन में डाल चुकी हूँ, आप वहाँ जाके इन्हें देख सकते हैं। इसके बाद मैं आप लोगों के लिए लेके आने वाली हूँ king kong, जो कि आई थी 2005 में। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में।